Hello students, welcome back this channel Dinesh sir. बहुत सारे सवाल है आपके मन में कि सर रिजल्ट तो डाउनलोड नहीं हो रहा था, अब हो रहा है, और बहुत से बच्चों को अभी भी रिजल्ट नहीं मिला है, तो उनके लिए भी एक तरीका बताऊंगा कि कैसे आप रिजल्ट निकाल सकते हो। आज का जो ये वीडियो है इसमें आप देखेंगे कि अगर आपको 10वीं में कम मार्क्स आ गए हैं तो अब आप क्या कर सकते हैं। दूसरा कि 11वीं में एडमिशन कैसे होगा, और जो ये CET Exam है होने वाली है, क्या वो देना चाहिए नहीं देना चाहिए, अगर देना है तो कब होगा, कैसे होगा, सिलेबस क्या होगा, ये सारी बातें इस वीडियो में आप जानेंगे। 12वीं वाले बच्चे अगर गलती से इस वीडियो में आ गए तो बच्चों आपका जो रिजल्ट है 1 या 2 अगस्त तक आने के चांसेस है, ये आपके लिए नहीं है। आपके छोटे भाई बहनों के लिए ज़रूर आप इसको दिखा सकते हैं या देख के समझ सकते हैं। तो आज हम जानेंगे कि ये पहले तो मैं बताता हूँ CET Exam जो आया है, ओके अभी तो रिजल्ट आ गया, अभी तक तो आप टेंशन में थे नहीं सीईटी के, बट आप सबको टेंशन आ गया कि अब हमको सीईटी देना है, ठीक है, सब लोग जागरूक हो गए। जबकि हम पिछले सोलह सत्रह दिन से सीईटी की पढ़ाई करवा रहे हैं और मैंने पहले ही बताया था कि क्या होगा ये, बट बहुत से बच्चे इंटरेस्टेड नहीं थे। तो फिर से एक बार थोड़ा सा मैं शॉर्ट में बताता हूँ सारी चीज़ों को। <clears throat> सबसे पहले जो ये ग्यारहवीं अकरावीच्या सीईटीसाठी एकोणीस जुलैपासून नोंदणी यानी रजिस्ट्रेशन जो है स्टार्ट हो रहा है। अभी एग्जैक्ट मैं बता दूं बच्चों की इसका कोई ऑफिशियल डेट आया नहीं है। कल जो है रिजल्ट डिक्लेरेशन हुआ, प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई थी, बोर्ड के डायरेक्टर दिनकर पाटिल जी से पत्रकारों ने जब सवाल पूछा कि भाई रिजल्ट तो आज आप निकाल रहे हो सीईटी का क्या, तो उन्होंने बस एक लमसम बताया कि हम 19 जुलाई या 20 जुलाई के आसपास जो है हम जो है रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करेंगे। और जब पूछा गया कि भाई आप एग्जाम कब लोगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर दिनकर पाटिल जो बोर्ड के अध्यक्ष हैं उनसे, उन्होंने बोला आने वाले अगस्त महीने के 21 तारीख के आसपास हम लोग जो है एग्जाम लेने वाले हैं। यानी ओरली एक उन्होंने बताया, ऑफिशियली कंफर्म कोई भी अभी तक जो है सर्कुलर नहीं आया है कि CET Exam कब होगी, कैसे कैसे होगी आया, कब होगी ये नहीं आया, इसका रजिस्ट्रेशन कैसे होगा वो भी अभी तक कुछ बताया नहीं गया है। जैसे ही कुछ आएगा मैं आप तक जरूर बताऊंगा, बट याद रखो कि 19 जुलाई या 20 जुलाई से जो आप लोगों का जो सीईटी के लिए एप्लीकेशन है, क्योंकि ऐच्छिक है, सबके लिए कंपलसरी नहीं है, तो जिसको चाहिए वही एग्जाम देगा, तो उसे जो है एक बार अप्लाई करना पड़ेगा। अब वो हो सकता है स्कूल के जरिए हो या वो खुद भी कर पाएगा, तो ये एक बार सर्कुलर आने के बाद पता चलेगा। एग्जाम कब होगी, 21 अगस्त के आसपास। अभी तक कंफर्म डेट आई नहीं है, बट बहुत सारे मीडिया में जैसे आप देख रहे हो प्रिंट कर दिया गया है। तो ये लोग ने क्यों प्रिंट किया, क्योंकि जब कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछा गया था तो ओरली उन्होंने जवाब दिया था। अब देखते हैं कब होगी ये सीईटी की एग्जाम। तो जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था पढ़ाते पढ़ाते कि 21 अगस्त ये जो है, ये अभी फिलहाल बोर्ड के डायरेक्टर्स ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया ओरली मीडिया को, तो सेकेंड या थर्ड वीक में होगी, ऐसा तो मैं कब से बता रहा हूँ। ओके, कैसे होगी बच्चों, ये ओएमआर पद्धति से होने वाली ऑप्टिकल मार्क रीडर। ये एक आपको एक शीट दिया जाएगा पिंक कलर का, इस शीट के अंदर 1 2 3 ऐसे 100 क्वेश्चंस के लिए जगह होगी। हर एक क्वेश्चन नंबर के आगे 4 गोल होंगे, उस पर ए बी सी डी इस तरह से लिखा होगा।
आप समझो एक अलग से क्वेश्चन पेपर आपको दिया जाएगा, उस क्वेश्चन पेपर में पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं, पहले क्वेश्चन का उत्तर अगर सी है तो आप पहले क्वेश्चन के सामने जो सी वाला गोला है उसको पेंसिल से डार्क कर देते हैं। ओके, तो इस तरह से आपने आंसर दे दिया। तो 100 बार इस तरह से सर्कल को डार्कन करना है। तो ये इस तरह से होने वाले। सिलेबस क्या होगा ये आपको मालूम ही है, नहीं मालूम है तो बता दूं, इंग्लिश होने वाला है, मैथ्स होने वाला है, साइंस होने वाला है और सोशल साइंस होने वाला है, यानी सामाजिक विज्ञान, जिसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटिकल साइंस होता है। ठीक है, साइंस में साइंस 1 2, मैथ्स में अलजेब्रा, ज्योमेट्री और इंग्लिश। अब कुछ बच्चे बोलेंगे कि सर हिंदी और मराठी वो नहीं है। बहुत से बच्चे बोल रहे हैं, बीच में मीडिया में आ गया था कि मराठी नसनार आहे। अरे बच्चों, मराठी नसनार है मतलब मराठी भाषा नहीं होने वाली है, एक लैंग्वेज। और पेपर कौन सी भाषा में आएगा? देखो पेपर में 100 क्वेश्चन आएंगे। पेपर में कितने क्वेश्चन आएंगे? 100 क्वेश्चन। हर एक क्वेश्चन एक मार्क का अगर होगा तो 100 क्वेश्चन हो जाएंगे 100 मार्क के। 2 घंटे का पेपर होगा बच्चों, 2 घंटे का। अभी ये 4 सब्जेक्ट है, मार्क है 100, तो हर एक सब्जेक्ट 25-25 मार्क का होगा। हर एक सब्जेक्ट कितने मार्क का होगा? 25-25 मार्क का होगा। जैसे कि इंग्लिश 25 मार्क के लिए, मैथ्स में अलजेब्रा ज्योमेट्री मिला के 25 मार्क, साइंस 1 2 मिला के 25 mark, history geography political science मिल के 25 मार्क, यानी हर एक सब्जेक्ट से 25 क्वेश्चन आएंगे। तो ये इसका सिलेबस मैंने जो बताया, सिलेबस जो आपके महाराष्ट्र बोर्ड की 10th की टेक्स्ट बुक्स थी उसमें जो भी सिलेबस था वही रहेगा। जो डिलीटेड सिलेबस है वो नहीं पढ़ना है आपको। जो सिलेबस आपको था, जैसे कि मैथ्स के अंदर जो चैप्टर डिलीटेड थे उसमें से क्वेश्चन नहीं आएंगे, वैसे ही इंग्लिश, हिस्ट्री, ज्योग्राफी और साइंस के अंदर भी। तो ये बातें हो गई सीईटी के बारे में, ये कैसी होगी, कब होगी, ये आपने जान लिया। अभी बहुत से बच्चे ये बोल रहे हैं कि सर 10th में कम मार्क्स आ गए हैं तो हम क्या करें, और कुछ क्वेश्चन है कि सीईटी नहीं दिया तो चलेगा क्या, और 11वीं में एडमिशन कैसे होगा, ये सब अभी आगे डिस्कस करेंगे। 10th में अगर मार्क्स कम आ गए, देखो कुछ कुछ स्कूलों में क्या किया गया, जानबूझकर कम मार्क्स दिया गया है, या तो आपका मार्क्स कम हुआ, या तो 9th में आपका मार्क्स कम था और आपने 10th में बहुत मेहनत की थी, एग्जाम होती तो आप बहुत अच्छा करते, बट आप 80-90 ला सकते थे, 50-60 मिल गया। तो ऐसे में आपके सामने क्या करना है, देखो ऐसे में ये सीईटी आपका एक सहारा बनने वाला है। CET Exam की तैयारी करो, 100 मार्क का एग्जाम है, आप जितना ज़्यादा हो सकते उतना ज़्यादा मार्क्स लाने का ट्राई करो, क्योंकि जो एडमिशन है वो 10th के रिजल्ट के बेस पे नहीं होने वाला है। अगर समझो कि मैं बताता हूँ कि 1 2 3 4 5 राउंड होंगे अगर एडमिशन के एग्जाम्पल के तौर पर, तो स्टार्टिंग के 2 से 3 राउंड जो है वो सीईटी के बेसिस पर होंगे। जिसने सीईटी दी होगी वो पार्टिसिपेट कर पाएंगे। 11th में जो कॉलेज में एडमिशन होने वाला है उसकी बात कर रहा हूँ। तो अगर आप 11वीं के एडमिशन की बात करें तो आपको भले 10th में बहुत कम आ गए या बहुत ज़्यादा आ गए, कुछ फर्क नहीं पड़ता, 10th के रिजल्ट के बेस पर स्टार्टिंग में एडमिशन नहीं होगा। तो जो बड़े-बड़े कॉलेजेस है वहाँ पर जो है सीईटी के मार्क्स के ऊपर आप अप्लाई करोगे तो आपको वहाँ एडमिशन मिल जाएगा। अगर आपने सीईटी दी ही नहीं है तो आपको तीन राउंड तक रुकना पड़ेगा, या जितने भी राउंड तक सीईटी के एडमिशन है तब तक रुकना पड़ेगा। फिर जब नेक्स्ट राउंड से टेंथ के रिजल्ट के बेसिस पर एडमिशन होगा तब आपके टेंथ के मार्क्स के बेसिस पर आप एडमिशन ट्राई करेंगे। बट एट दैट टाइम बहुत सारे जो सीट्स है बड़े बड़े कॉलेजेस के भर जाएंगे। तो ये हो गया बच्चों सीईटी के बारे में। टेंथ में कम मार्क्स आए तो आप पूरा का पूरा सीईटी पे फोकस करो, पहली बात। ज़्यादा मार्क्स लाओ तो आप बड़े से बड़े कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो। लेकिन मुझे कुछ स्टूडेंट्स बोल रहे हैं कि सर हमें 56% मिल गया है, जबकि हमारा उम्मीद था कि हम 85% ला सकते थे एग्जाम होती तो। तो क्या हम जिंदगी भर 10वीं में 56% लाएं, ये स्टैंप लेके चलें, या कुछ हम कर सकते हैं आगे चल के हम कहीं जाते हैं तो हमारे पास हमेशा 56 वाला ही रिजल्ट रहेगा क्या? तो आपके लिए देखो ये जो एग्जाम कैंसिल हुई और रिजल्ट बनाया गया एक जनरल तरीके से बनाया गया सबके लिए। लेकिन जो बच्चे जिनको लगता है कि मैं सेटिस्फाइड नहीं हूँ, आप एग्जाम देते तो ला सकते थे, तो आने वाले सितंबर अक्टूबर के अंदर बच्चों, आने वाले सितंबर अक्टूबर के अंदर एक बार फिर से एसएससी की एग्जाम होगी। ओके, तो आपको क्या करना है, आप पहले तो सीईटी देते रहो, सीईटी दे दो, 11वीं में एडमिशन ले लो सीईटी के बेसिस पर, ठीक है। 10वीं का जो आपका 56% का रिजल्ट था वो रखे रहो अपने पास। फिर से आप क्या करो, सितंबर अक्टूबर में 10वीं की एग्जाम के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। ये अभी फॉर्म निकलेगा इसी महीने के एंड में, ये फॉर्म निकलेगा, जो चाहे तो वो इस एग्जाम के लिए इस महीने या अगस्त में निकलेगा। इसको हम बोलते हैं क्लास इंप्रूवमेंट एग्जाम। क्या बोलते हैं बच्चों? क्लास इंप्रूवमेंट एग्जाम। समझ में आ रहा है? क्लास इंप्रूवमेंट एग्जाम बोलते हैं। फॉर्म भरो, आप भले पास थे तो आपको दो चांस मिलता है कि आप अपने परसेंट को इंप्रूव कर सकते हो। फिर से आप सारे सब्जेक्ट की एग्जाम देते हैं जब भी अक्टूबर में या सितंबर में एग्जाम होगी, और उस एग्जाम में आपका जो भी रिजल्ट आएगा वो आपकी मेहनत का आएगा, आप पेपर लिखे होंगे। मान लो कि अब आपका रिजल्ट आ जाता है 78%, पहले आया था 56, एग्जाम्पल दे रहा हूं, वो 87 भी हो सकता है, 92 भी हो सकता है, 99 भी हो सकता है, आपके मेहनत के ऊपर है। हो सकता है 45% भी आ जाए। समझो दो केस है, एक स्टूडेंट ने एग्जाम, दो स्टूडेंट को 56% आए थे, पहले स्टूडेंट ने वापस से एग्जाम दिया तो उसे 78% आए, दूसरे स्टूडेंट ने एग्जाम दिया तो उसे 45% आया। अब क्या करें, पहले तो ज़्यादा आया था फिर कम आ गया, या पहले जो भी आया था उससे और ज़्यादा आ गया। तो पहला अब आप क्या कर सकते हो कि ये वाला जो स्टूडेंट जिसको 78 आया वो अपना ये वाला रिजल्ट साइड में रख देगा, ये रिजल्ट मत कहीं दो। अब आपका 10वीं में 78% हमेशा कंसिडर किया जाएगा, जहां भी देना है वो 78% दे दो। जो दूसरा स्टूडेंट है जिसको कम आ गया था वो क्या करेगा, दूसरा रिजल्ट साइड में रख दो, मत दिखाओ, हर जगह यही दिखाओ। अगर उसको लगता है अरे कम आ गया, और ज़्यादा आना चाहिए था, 56 से भी ज़्यादा 45 से, तो वो और एक बार जो है इंप्रूवमेंट एग्जाम दे सकता है। तो आप अपना परसेंट जितना चाहे उतना बढ़ा सकते हो, मेहनत करके आपको चांस है, दो चांस है। इसको बोलते हैं क्लास इंप्रूवमेंट एग्जाम। तो जिन बच्चों को कम मार्क्स आए भाई, सबसे पहले तो आप सीटी पे फोकस करो, ज़्यादा मार्क्स लाके सबसे पहले एक बड़ा कॉलेज जो है वो ग्रैब करो। आपको जो कॉलेज चाहिए अच्छा कॉलेज ले लो सीटी के मार्क्स पे, फिर आप अपना परसेंट जो है बढ़ा सकते हो क्लास इंप्रूवमेंट एग्जाम से, ठीक है। तो ये उन बच्चों के लिए जिनको लगता है कि मेरे साथ नाइंसाफ़ी हुई है, मेरे को और ज़्यादा मार्क्स चाहिए था, रिटर्न एग्जाम होती तो मैं बहुत ला सकता था, तो आप ऐसा कर सकते हो, क्योंकि वैसे भी एग्जाम होने वाली नहीं थी, तो जब भी एग्जाम होती तो रिजल्ट आता। ये तो जनरल ऐसे ही दिया ना, आपने एग्जाम दी नहीं और रिजल्ट आ गया, तो आप एग्जाम दो और रिजल्ट हो, ठीक है। और जिसको जिसको अभी परसेंट आ गए 88% या 92%, अगर आपको लगता है अरे मुझे बहुत मिल गया भाई, उम्मीद से ज़्यादा मिल गया, तो भाई कुछ मत करो, सिर्फ सीटी दो और आगे बढ़ो। और इसके ऊपर भी आपको एडमिशन नहीं मिलने वाला, अभी सीटी के बेसिस पर ही मिलने वाला है। अभी एक क्वेश्चन ऐसा है कि सीटी नहीं दिया तो क्या? भाई देखो आपके ऊपर है, ये ऑप्शन है, कंपलसरी नहीं है। अगर आपने सीटी नहीं दिया तो जब भी इलेवेंथ का एडमिशन होगा तो स्टार्टिंग के तीन राउंड जो है सीटी बेस्ड पर होंगे, तो उसमें आप पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे, आप रुको। उसके बाद जैसे चार पाँच चौथा पांचवा राउंड हो रहा है, इसमें आप क्या करेंगे, इसमें आप इसमें सीटी के मार्क्स नहीं देखे जाएंगे, टेंथ के मार्क्स देखे जाएंगे, तो इसमें पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। लेकिन प्रॉब्लम यही होगा कि यहाँ पर जो स्टार्टिंग के तीन राउंड है, मैक्सिमम जो अच्छे अच्छे कॉलेजेस की सीट भर जाएगी, तो जो बची कुची सीट रहेगी वो आपको यहाँ पर लेना पड़ेगा। तो ये आपके ऊपर है, आपको सीटी देना या नहीं देना है। बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जिनके आसपास का कॉलेज होता है या नियर बाय कॉलेज, जहाँ पर बिना सीटी के भी एडमिशन मिल जाएगा, जहाँ पर कट ऑफ बहुत हाई नहीं है, तो उनको सीटी देना जरूरी नहीं है। तो ये सब आपके ऊपर है। अभी एक बड़ा प्रॉब्लम ये है बच्चों का, कुछ बच्चे अभी भी बोल रहे हैं कि हमारा जो है रिजल्ट डाउनलोड नहीं हो पा रहा है सर। तो ऐसे बच्चों के लिए मैं बता दूं, ऐसे बच्चे क्या कर सकते हैं यहाँ पर, ऐसे बच्चों के लिए जो बोर्ड की वेबसाइट है, यहाँ पर हम बोर्ड की वेबसाइट पर लेके चलते हैं आपको। ओके, एक मिनट, आप क्या कर सकते हैं कि बोर्ड का जो रिजल्ट है उसके लिए अलग से जो वेबसाइट्स है, ओके मैं यहाँ पर डाल देता हूँ महा एच एस एस सी, यस, ये जो बोर्ड की वेबसाइट है बच्चों, इस वेबसाइट पर आते हैं महा H S S C board dot in. अगर आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा है, अभी भी डाउनलोड नहीं हो रहा है, इस वेबसाइट पर आ जाओ महा H S S C board dot in. Okay, और यहाँ पर आपको एक लिंक दिखता है, देखो एस एस सी रिजल्ट, बोर्ड की जो मेन वेबसाइट है वहीं पर बात कर रहा हूँ, इसको क्लिक कर देना है। इसको जैसे ही आप क्लिक करते हो आपके सामने ये जो पोर्टल खुल जाता है, एक रिजल्ट वाला दूसरा पोर्टल इन्होंने बनाया है। यहाँ पर तीन सर्वर दिख रहे हैं, सर्वर वन टू थ्री, कोई भी सर्वर क्लिक करो तो आपके सामने जो है ये सीट नंबर और ये मांगेगा, आप दे दो, आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो जिन बच्चों को अभी तक रिजल्ट नहीं मिला है उनके लिए ये मैंने बताया कि कैसे वो अपना रिजल्ट अब ले सकते हैं अगर आपका कोई दूसरा वेबसाइट नहीं चल रहा है। वो पहले वाला अलग था, result dot M H dash S S C, ये अलग है। आपको महा एच एस एस सी बोर्ड, मैं यहाँ बताना चाहूँगा आपको क्या था वो, यहाँ पर लिख लो W W W dot Maha H S S C board dot in ये वेबसाइट है, इस वेबसाइट पर जाना। जैसे मैंने यहाँ पर बताया, लिख लो, ये स्क्रीनशॉट ले लो चाहिए तो। ओके, इस वेबसाइट पर जाना, फिर से एक बार बता देता हूँ। इस वेबसाइट पर जैसे ही आप जाते हो, यहाँ पीछे करता हूँ मैं, ये वेबसाइट है, ये वेबसाइट है बच्चों। इस वेबसाइट पर जैसे ही आप जाते हो, देखो ये वेबसाइट है महाराष्ट्र बोर्ड की, इस वेबसाइट पर जाओगे तो यहाँ पर देखो एकदम राइट साइड में ना एक लिंक है। ओके, अब ये लिंक नया सर्वर उन्होंने डाला है एसएससी रिजल्ट। यहाँ पर तीन है, अगर कोई नहीं चल रहा है तो दूसरे में देखो, तीसरे में देखो, तो ये आपका ओपन हो जाएगा। यहाँ सीट नंबर और मम्मी का नाम डाल के व्यू रिजल्ट क्लिक कर सकते हो। तो उम्मीद करूंगा आपको बहुत सारी जानकारी मिली है। CET Exam अगस्त के 21 तारीख तक होने की संभावना है, बट ऑफिशियल अभी तक सर्कुलर आया नहीं है, बट उसको डेट मान के चलो आने वाले मंडे के बाद से जो एप्लीकेशन चालू हो जाएगा CET Exam के लिए अप्लाई करना। ओके, अगर आपको कॉलेजेस में, बेस्ट कॉलेजेस में एडमिशन चाहिए तो आपको सीईटी जरूर देना चाहिए। जिसने टेंथ का रिजल्ट अभी तक नहीं देखा है, जो तरीका मैंने अभी बताया इस तरीके से आप अपना टेंथ का रिजल्ट देख सकते हो। वैसे तो मैक्सिमम बच्चों ने 10वीं का रिजल्ट देख लिया। उम्मीद करूंगा आपको सारी जानकारी पसंद आई होगी। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, वीडियो को लाइक कर दिया करो, अपने दोस्तों में जरूर शेयर करो। मिलते हैं ऐसे ही और मजेदार जानकारियों के साथ। Bye everyone.